बस की दुश्वार है हर काम का आसा होना, आदमी को भी मयसर नहीं इनसा होना तरक्की की कुछ रोचनी सब के हिस्से में आ सके, कुछ चेहरों पर चमक लुटाई जा सके, कुछ दुश्वारियां हमेशा के लिए दूर की जा सके, इसके लिए कुछ लोग हमेशा जाकते रहते हैं निरंतर कोशिशें करते रहते हैं कि एक दिया तो जलाया जाए, कुछ अंधेरों से तो लड़ा जाए और ये कोशिशें किसी सरकार या इतिहास के किसी महान नाम की मोहताज नहीं होती बस एक संकल्प, एक इरादा, एक होसला और बस एक हिम्मत भरा कदब ताकि कुछ बेरंग जिन्दगियों में खुशियों के रंग भरे जा सके टांडा इसले भी मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगा, चुकि मुझे टांडा अपने आप में बहुत इस्पेसल जगा लगी जहां पर की इतना ज्यादा नेचुरल रिसोर्सेज हैं, इतनी अच्छी लोकेशन है, इसके बावजूर बिजिस तरह का डिवलप्मेंट टांडा में होना चाहिए था, मुझे दूर दूर तक वो चीज नहीं दिखाई दी दिल्ली, मुल्क की तरक्की का पहिया कैसे घूमें, ये तै करती है दिल्ली, हर आदमी तक उसका हक कैसे पहुँचें, ये फैसला लेती है दिल्ली 15 अगस्त 1947 16 साल पहले आजादी के जश्न के साथ सियासत में अवाम से बेहतर जिंदगी और खुशाली के वादे किये कुछ पूरे हुए, कुछ पूरे हो रहे हैं लेकिन अब भी देश के कई हिससे ऐसे हैं जहां तरक्की के सूरज की रोश्नी अब तक नहीं पहुँची जहां जिंदगी अभी डूपती आँखों से उम्मीद का दामन थावें इंतजार कर रही है उस सुबह का जब तरक्की की रोश्नी उनकी जिंदगियों को खुशाल बनाएगी दिल्ली से महज 180 किलोमीटर दूर उत्तर प्रदेश और उत्तरा खंड को जोडने वाले राजमार्क से जो सडक धूल और गुबार के साथ बधाल खस्ता हाल सडक की ओर ले जाती है वो इशारा करती है कि आगे का रास्ता आपको जिलारामपूर के टांडा की तरफ ले आया है टांडा पके हुए बास्मती धान की खुश्बू बिखेरने वाला कस्बा पहला कदम रखते ही ये कस्वा इस बात की गवाही खुद बखुद देने लगता है कि तरक्की का सूरज यहां शायद कभी चमका ही नहीं सुबह होती है, शाम होती है, रात होती है लेकिन टांडा की जिन्दगी एक ही सुस्त रफ़तार से रिंगती रहती है एक लाह की आबादी वाला कस्वा टांडा जिसके एक तरफ सिर्फ 25 किलोमीटर दूर है दुनिया को अपनी पीतल की कारीगरी से चमकाने वाला मुरादाबाद तो महज 90 किलोमीटर दूर है मिनी स्विट्जिलंड नैनितार 40 किलोमीटर दूर है जिम कॉर्बिट पार्क लेकिन टांडा की हालत बताती है जैसे विकास का कोई रास्ता यहां से होकर कभी नहीं गया लेकिन रात कितनी भी घनी हो सुबह होती जरूर है और जहां चाह होती है वहां राह भी होती है टांडा की आवाज विजडम इंडिया के चेर्मेन शील शुकला के कानों तक पहुचती है विजडम इंडिया ट्रस्ट सालों से शिक्षा के क्षेतर में देश भर में पूरी लगन और मेहनत से लगा हुआ है Wisdom India Trust के तहट हजारों बच्चों को एक नई जिन्दगी दी गई है उन्हें सक्षम बनाया गया ताकि वो अपनी जरूरतों के मताबिक अपनी जमीन और अपने हिस्से का आस्मान खुद पैदा कर सके यही आत्म विश्वास और ताकत टांडा की उमीदों को सौपने के मकसद से शील शुकला टांडा पहुँचते हैं और मुलाकात करते हैं टांडा के नगरपालिका अध्यक्ष शहबुद्दीन गोरी से और शुरू होता है मिशन टांडा की सोई तकदीर को जगाने का मेरे शील जी के कॉमन इसरेंट थे उनकी विएसे तो मुझे मालूआ कि इजुकेशन की इंड़स्ट्री में तो मेरा सबसे पहला जो इंड़स्टी उनके साथ में डेवलेप गए था कि एजुकेशन इंड़स्ट्री में है तो इनको टांडा अगर इनवाइट करेंगे तो यहां पर एजुकेशन के बारे में इंड़स्मेंट हो सकती है यहां पर इंड़स्ट्री स्कूल यह जो जो सिर्फ जो ट्रेशी रेट है वह सिर्फ 24 परसंट के करीब है और वेरी सर्प्राइजिंग की इन रेडियस अफ 30 किलो मेटर्स देर इस नो हॉस्पिटल वहां कोई हॉस्पिटल नहीं है कि जहां पर वहां पर कोई भी परसंट जाकर अपना अच्छी तरह से ट्रीट्मेंट कर सके यह एक बहुत बड़ा वैक्यूम है वहां पर हेल्थ को ले करके आजादी के बाद भी सरसट साल से टांडा को इंतजार था ऐसी ही किसी इमानदार कोशिश का जो उनके नौजवानों को बच्चों को शिक्षा और सुरक्षा का वो माहौल दे पाए जिसमें रहकर वो आने वाले कल के बेहतर सपने बुन सके महिलाएं और बुजर्ग बिना किसी भाय के जिन्दगी का स्वागत कर सके इस प्रोजेक्ट को टांडा में प्लान करने के पीछे सबसे पहली वज़ा तो थे मिश्टर सहाब ओदिन जो मुझसे मिले और उन्होंने टांडा के बारे में जिस तरह के हालात मुझसे बताए निष्टितियों बहुत ही चिंता जनक हाला थे और उनके बताने के बाद मैंने टांडा को चुना चुकि मेरा ट्रस्ट, विजडम इंडिया ट्रस्ट भी एजूकेशन और हिल्थ के फिल्ड में ही काम करता है तो हमने प्लान किया कि हम टांडा में चलेंगे और टांडा की पूरे हालात को बदलेंगे एक बेहतर एजूकेशन और बेहतर हल्थ सर्फिसेज हम वहां के लोगों को प्रोवाइट कराएंगे टांडा लगभग एक लाख की आबादी वाला कस्बा रोजगार के नाम पर या तो बधाल हालत में पहुँच चुकी राइस मिल्स का भरोसा है या पारंपरिक हत करगे से होने वाली कमाई का यहां के लोग जितनी रंग बिरंगी चादरें बुनते हैं उनकी जिन्दगी उतनी ही बेरंग है आलम ये है कि टांडा में अगर किसी को अचानक इलाज की जरूरत पढ़ जाए तो उसकी जिन्दगी उपर वाले के रह्मकरम पर रहती है क्योंकि टांडा से 30 किलोमीटर के दारे में आदुनिक सुविधाओं से लैस एक भी अस्पताल नहीं है सुवास्ति सुविधा के नाम पर टांडा में एक सरकारी अस्पताल तो है लेकिन उस अस्पताल में किसी भी तरह की सुवास्ति सुविधा के बारे में सोचना भी बेमानी है इलाज तो बहुत दूर की बात है टांडा का एक मात्र सरकारी अस्पताल खुद बीमार है और इस बीमार अस्पताल के रहम करम पे रहने वाले टांडा के हजारों लोग अच्छे इलाज के अभाव में इस दुनिया से बेवक्त रुखसत हो गए यहां अस्पताल होता है और यह डाक्टर टैम से देखता है तो हमारा बच्चे बच जादा लेकिन अंधेरों के बीच से रौश्णी ने सिर उठाया और विजडम इंडिया ट्रस्ट के चेर्मेन शील शुकला ने बीड़ा उठाया उस काम को करने का जिसे करने का तो दूर किसी ने इस तरफ सोचा भी कभी नहीं था कि शील जी ने पर एडूकेशन और हैल्थ इंडस्ट्री को कमभाइन करके इंडस्मेंट यहां पर दागा है तो साड़ी तिन लाग के आबादी को फादा होने के जाद साथ एडूकेशन के इंडस्री में हमारे है बूम आजी लोग आएंगे देखेंगे के इकादमी ने कर इसनामे में बहुत बड़ा कंटियूशन है और मैं कहता हूँ टांड़ा में तरक्की की एक नई शुरूआत करने का फैसला लिया यह काम मुश्किल था हमारा पास हॉस्पिटल नहीं है हमारा आप हॉस्पिटल देखें थर्टी बैड हॉस्पिटल इसमें कोई एक्सरे टेगिनिशन नहीं है कोई पैथालोजी लैब नहीं है वहां पर कोई डॉक्टर उस्टाइन करने है और इस हॉस्पिटल में जाने का मतलब था कि अगर मरी विजडम इंडिया ट्रस्ट ने अहवान किया देश की जानी मानी हस्तियों से कि वो आगे आएं और इस पवित्र काम में अपना योगदान दे एक आवाज उठी तो उसके साथ कई आवाजें आ मिली मिस्टर एम के सेथी वरिष्ट अधिवक्ता हाई कॉर्ट दिल्ली होसलों ने उडान भरी तो टीम भी तैयार हो गई और कदम बढ़ा दिये मन्जिल की तरफ जिसका पहला पढ़ाव था टांडा पहुँचकर वहां का जाइजा लेना ताकि बुनियात तैयार की जा सके उस बुलंद खाब की जो टांडा के आने वाले कल की नई इबारत लिखने को मचल रहा था टांडा की सकरी गलियों से होता हुआ विजडम इंडिया ट्रस्ट का काफिला घर घर पहुचा दर्वाजे दर्वाजे पहुचा और हर आँख में जाक कर देखने की कोशिश की कि उनके सपने क्या है विजडम इंडिया ट्रस्ट की परताल के बाद जो तस्वीर सामने आई उसके मताबिक टांडा को बेहतर भविश्य के लिए शिक्षा का एक मसबूत सरिया और बेहतर स्वास्ति के लिए एक modern technology से less अस्पताल की जरूरत है हमारा जो ये विजडम इंडिया ट्रस्ट का इनिशियेटिव है कि टांडा शहर में एक आयववेटिक मेडिकल कॉलेज बनाया जाए और साथ ही साथ होस्पिटल से जुड़ी हुई जो भी स्वास्ते रिलेटिड सेवाएं हैं वो लोगों तक पहुंच सके एक बहुत ही सो समझ का इनिशियेटिव है जिसमें कि हम स्वास्ते रिलेटिड जो स्लुशन वो लोगों तक लेकर आ रहे हैं और बढ़िया से बढ़िया जो लेटेस्ट टेक्नोलोजी एड्वांस्मेंट्स की जो ट्रीटमेंट डेक्टिड इसलूशन हैं वो उन तक हम पहुंचा सके हैं विजडम इंडिया ट्रस्ट के चेर्मेन शील शुकला, टांडा नगरपालिका के चेर्मेन शहबुद दीन गोरी, मिसर विजय आगरे, मक सेथी और डॉक्टर रोहिद गर के साथ टांडा के अनुभवी लोगों के साथ मीटिंग्स के कई ही दौर चले दिन रात चर्चा हुई कि कब, कहां और कैसे पहला कदम बढ़ाया जाए यह पूरे तीन फेज में हमारा प्रोजेक्ट बाटा गया है, और अभी जो हम फोकस कर रहे हैं, वो हम अपने पहले फेज पर फोकस कर रहे हैं कई दौर की बैठकों के बाद ये तै किया गया कि टांडा में अंतर राश्ट्री इस्तर का 100 बैठका आयूरवेदिक और एलोपेथिक अस्पताल बनाया जाए एक विश्व स्तरिय आयूरवेदिक मेडिकल कॉलेज की स्थापना की जाए हमारा पहला उदेश है कि टांडा के लोगों को एक अच्छी हेल्थ सर्वीस और एजुकेशन विल सके हेल्थ सर्वीस के लिया से हमने वहाँ दो तरह के ट्रीटमेंट का हमने प्रोसीजर रखा हुए दोनों तरह की फैसलिटी वहाँ पर एविलेबिल रहेंगी एक तो हमाँ पास एलोपेथिक सेक्षन रहेगा और दूसरा हमाँ पास अईरवेदिक सेक्षन रहेगा आयूरवेदा हॉस्पिटल टेकनलोजिकली इतना एडवांस हॉस्पिटल होगा कि पूरे वर्ड से लोग वहाँ पर वर्ड मेडिकल टूरिज्म का जो बहुत बड़ा हिस्सा हमारे देश में आता है उसमें समुमीद करते हैं कि बहुत बड़ा पार्ट हमारे कॉलेज के लिए भी होगा और उनको वो फैसिलिटीज मिलेंगे जो कि वर्ड लेवल पर यूनिक होंगी और एडवांस होंगी तो वहाँ पर हमारे पास आयरुवेदा में हर तरह की फैसिलिटी होगी जिसमें पंच कर्मा का, शाला किया तंत्र का, शले चिकित्सा का, इस प्रसूती रोग का और इसके लावा के ऐसी बीमारियां जिसका कभी तक इलाज एलोपेथिक ट्रीटमेंट के तहद नहीं हो जा जा सका है उसके भी ट्रीटमेंट की फैसिलिटी हमारे उस आयरुवेदिक हॉस्पिटल में लोगों को मिल पाएगी और मुझे पूरी तरह सुमीद है कि वर्ड वाइड हॉस्पिटल बनेगा, वर्ड फेम हॉस्पिटल होगा और पूरे वर्ड से लोग यहां पर आ करके आयरुवेदिक ट्रीटमेंट का एडवांटेज ले सकेंगे कहन मंत्रणा के बाद विजडम इंडिया ट्रस्ट ने दिल्ली नैनिताल राजकिय राजमार्क पर टांडा कजबे से लगी च्छे एकड जमीन खरीदी और यहीं सपनों को पंक लगने शुरू हो गए इस्टेट हाईवे है और भी नेशनल हाईवे के लिए प्रपोज है यह इधर राइट साइड से डेली से आ रहा है और यह नैनिताल को जारा लेट साइड में यह दिल्ली नैनिताल हाईवे है तो यहां पर नॉर्मल फूटिंग से और नॉर्मल कांट तरीके से काम नहीं हो सकता है इसके लिए हमने मुंबई के इंडिया के सबसे अच्छे जानकार विवाकर्शा करके हैं उनसे शला ली और उन्होंने सजेस्ट किया कि यहां पर पाइलिंग के से और कोई काम हो नहीं बिका स्पाइलिंग करने के बाद में यहां पर नॉर्ट इंडिया में जिसतर ईसका नहीं होगा यह स्लाप से अलमोस् पोस्निक किके स्लाप करते हैं यह वह इसा नहीं sekarang पेछ मिदम नहीं नहीं रहेगा और है इस अफ्क से ही आई टिक्नॉली वी उसकार करेंग गे पहला पढ़ाओ तह कर लिया गया इस उमीद के साथ कि आने वाले वक्त में टांडा हिंदुस्तान के नक्षे पर एक फक्र का सबब बनेगा तरकी की उची इमारतें और उमीदों की रोशनिया दुनिया भर के निवेशकों का ध्यान अपनी तरफ खीचेंगी और एक रोज टांडा की बधाली बीते वक्त की बात होगी और टांडा आदुनिक्ता की नई मिसाल कायम करेगा MK सेथी ने अस्पताल और मेडिकल कॉलेज से जुड़ी सभी लीगल औपचारिकताओं की जिम्मेदारी संभाली तो विजय आगरे ने अस्पताल और मेडिकल कॉलेज के निर्मार का बीड़ा उठाया डॉक्तर रोहित गर को एलोपैथ डिपार्टमेंट का हेट बनाने का फैसला किया गया बाचीत आगे बढ़ी तो ये तय हुआ कि एक Rehabilitation Center की भी स्थापना की जाएगी और उसकी जिम्मेदारी भी डॉक्टर रोहित गर्ग संभालेंगे मानसिक स्वास्त या मानसिक तनाव से जुड़ी हुई समस्यां को भी हैंडल कर सके तो इसके लिए एक Special Psychiatry Unit होगा जिसमें की लोगों के कनाव से कैसे दूर रहना है बच्चों की पढ़ाई से जुड़ी हुई समस्यां या फिर मन्द बुत्ती जो बच्चे होते हैं उनको आगे जीवन में कैसे बढ़ना है और जो लोग मानसिक बिमारियों के शिकार हैं उनके लिए भी हम वहाँ पे Special Facilities क्रेट करेंगे और इस Special Psychiatry Unit होगा विज्जम इंडिया ट्रस्ट के प्लान की मताबिक करीब 4 लाख लोग अस्पताल पर आश्रित रहेंगे हर रोज करीब 500 लोगों को इस अस्पताल का लाख मिल सकेगा सौ बेट के अस्पताल में एलोपैथ और आयूरवेद दोनों तरह के इलाज की सुविधाएं रहेंगी हर डिपार्टमेंट के उच्चस तरिये और अनुभवी डॉक्टर्स की टीम 2400 गंटे उपलब्द रहेगी इसके लिए डॉक्टर्स के रहने की सुविधा भी कैमपस में ही की जाएगी किसी भी तरह की जाँच के लिए मरीजों को कहीं बाहर नहीं जाना पड़ेगा चीज इंकम की जरूरत है या जो हमारे एक्सपेंसेज होंगे उनको मीट आउट करने के लिए हमारे पास इस्पेसिली चार सोर्सेज हैं पहला सोर्स है हमारा हमारे स्टुडेंट्स जो हमारे हाँ आयरवेदिक मेडिकल की इस्टडीज कर रहे होंगे दूसरा सोर्स है हमारे हाँ हमारा आयरवेदिक एंड एलोपैथिक सुपर स्पेसिलीटी हॉस्पिटल जहाँ पर एप्रॉक्समेटली फ़र्डे 500-1000 के बीच में OPDs होंगी थर्ड हमारा इंकम का सोर्स होगा यहाँ पर वो फॉरेड मेडिकल टूरिस्ट्स जो आयरवेदिक ट्रीटमेंट के लिए हमारे मेडिकल कॉलेज में आएंगे और चौथा सोर्स है खुद हमारी आयरुवेदिक फार्मेसी जिसके लिए हमारे कॉलेज केंपस में ही वन एंड हाफ ये कड़का हरबल गार्डेन है विज्डम इंडिया ट्रस्ट का दावा है कि विश्वस्तरीय आधुनिक चिकित्सा पद्दतिका अस्पताल होने की वज़े से टांडा में इंटरनाशनल मेडिकल टॉरिजम को भी बढ़ावा मिलेगा और विदेशी शोध करता भी यहां आकर अपनी रीसर्च कर सकेंगे आपनावा लिए ट्रस्ट कर प्रसन थे मेडिकल इच नेकल चिर मेडिकल स्थर अपनेंट कर लिए सब्सक्रों। There are several vast opportunities wherein the investments in healthcare sector may yield good amount of results, it reap up to new results, it reap up to new benefits, come be a part of Disney Media Trust, wherein Tanda Ayurvedic Medical College and Inception by Shivamashukla is going to be one of the leading landmarks in the field of Ayurveda health sectors. Medical tourism has been a great external regulator in the fields of providing essential and basic requirements of medical facilities to citizens living abroad. People have been approaching country like India for seeking cheaper and sustainable medical facilities. जो टांडा आज ढंग के एक बेसिक शिक्षा स्कूल के लिए सरकारी मदद या आस्मानी ताकत की तरफ से होने वाले चमतकार का रास्ता देख रहा है, उसी टांडा की सूरत बदल जाएगी, जब अस्पताल के साथ साथ आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज भी टांडा में ही म पारीब 500 स्टूडेंट्स हर साल आयुर्वेदिक की पढ़ाई कर सकेंगे, इस मेडिकल कॉलेज में भी पूरे वर्ड सो लोग आपाएंगे और यहां पर एक टाइम पर 500 स्टूडेंट्स आयुर्वेदिक के एडवांस सिस्टम की स्टडीज कर पाएंगे, विज्डम अब दुनिया के किसी भी मानक की कसोटी पर कम न रह जाए, इसके लिए डीटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट के साथ साथ तमाम जरूरी आपचारिकताओं को पूरा कर लिया गया है। सिर्फ अपना कंस्ट्रक्शन सुरू करना है। साथ के किसी मदद की उमीद नहीं है। उनको जहां बहुत अच्छा रिटर्न मिलेगा वहीं दूसरी ओर टांडा और मेडिकल कॉलेज का डेवलप्मेंट बहुत तेजी से हो सकता है। टांडा की जिन्दगी मुस्कुराएगी, खिल खिलाएगी और बधाली जिन्दगियों से दूर चली जाएगी। विज्डम इंडिया ट्रस्ट और टीम लगी है अपनी पूरी ताकत और जुनून के साथ। लेकिन स्वागत है हर उस हाथ का जो इसमें अपनी सहभागिता तै करना चाहता है। मिसाल कायम की जा सके।